आपका मेरे चैनल पर आज मैं फिर से आपके लिए फिश की रेसिपी लेके आई हूँ मैंने फिश फ्राय की रेसिपी अपने चैनल पर पहले ही शेयर की थी और मैं फिर से आपके लिए ये फिश करी की रेसिपी लेके आई हो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है बनाना उत् अब हम इसे मैरिनेट करेंगे तो मैरिनेट करने के लिए हमें चाहिए एक छोटा चमच हल्दी पाउडर मैंने जो इसके उपर डाल दिया है हमें एक छोटा चमच लगेगा हमें चाहिए इसमें लाल मिर्च का पाउडर मैंने एक छोटा चमच आब अगर ज्यादा तीखा पस से इसे फिश के चालो तरफ नमक, हल्दी और मिर्च पाउडर को अच्छे से रब कर देंगे हाथ से करना बहुत आसान होता है इसलिए हम हाथ से ही करेंगे तो फ्रेंड्स मैं आप देख सकते हैं कि मैं किस तरिके से रब कर रही हूँ तो इसे सारे इसी तरिके से फिश के सारे विश को हाथ की मदर्स से रब कर लें तो फ्रेंट्स मैंने कर दिया है तो अब हम आधे घंटे के लिए इसे मेरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे अब हम आगे की तियारी करेंगे ये मेरा दो मिडियम साइज का प्याज है जो हम मिक्सर के जाल में डाल देंगे और हमें लगेगा तीन मिडियम साइज का टमाट और एक हरी मिर्च, आप चाहे तो तीखा ज्यादा पसंद करते हैं, तो हरी मिर्च और यूज़ कर सकते हैं अब इसका हम पेस्ट बना लेंगे, तो आगे की तयारी अब हम करेंगे फ्रेंड इससे मसाले को पिसने में मैंने पानी का यूज़ नहीं किया था अब मैंने एक पैन में ओइल को गरम होने के लिए डाल दिया है और आप जो ओइल यूज करते हैं वो करें और अब हम फिश को आदे घंटे के बाद मैरिनेट जो हमने करने के लिए छोड़ा था वो फिश को हम धिरे-धिरे इसमें डाल देंगे और फ्रेंड्स हम हर तरफ दो-दो से तीन मिनट इसे देंगे और हलका लाल होने तक इसे हम फ्राइ कर लेंगे तब देख सकते हैं हलका लाल होने लगा है तब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे अब फ्रेंड्स इसमें हम और तीन से चार बड़े चम्मच हम ओईल ले लेंगे आप जो ओईल यूज करते हैं वो ले लें उसे अब हम गरम होनी देंगे गरम होने के बाद जो हमने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया है वो हम इसमें ट्रांस्पर कर देंगे और फ्रेंड्स हम इसे पूरी तरीके से ड्राइ होने तक यानि कि जब तक आपके मसाले से ओईल अलग होने लगे कि तब तक हम इसे भूनेंगे तब तक हम इसमें एक बड़ा चम्मज अधरक लहसन का पेस्ट डाल देंगे और इसे अब अच्छे से हम मिक्स करके ओईल रिलीज होने तक हम इसे भून लेंगे तो आप देख सकते हैं अब हमारे मसाले से ओईल अलग होने लगा है हम एक से दो मिनट और चला लेंगे इसे हम इसे मसाले को बहुत अच्छे से भूनना है गैस का आज अपने हिसाब से अब कम जादा एजिस्ट कर सकते हैं तो फ्रेंड्स अब हमें हम डाल देंगे एक और आधा चमब धन्या पाउडर और अब इसमें डाल देंगे एक और आधा चमब जितना लाल मिर्ग का पाउडर अगर आप ज्यादा दीखा पसंद करते हैं तो और डाल सकते हैं और एक चमच हम डाल देंगे जीरा पाउडर और अब हम नमक स्वाधनुसा डालेंगे आप जितना नमक खाना पसंद करते हैं उसे इसमें डालें अब हम इसे मिला करके थोड़ा हम भूल लेंगे तो आप देख सकते हैं कि मसाला थोड़ा ड्राई हो गया है तो इसके लिए हम डाल देंगे इसमें आधा कब पानी उसके बाद आप आसानी से इसे भून पाएंगे ने तो ये सुखा मसाले जलने लगते हैं तो पानी डाल के थोड़ा इसे भूलने अच्छे से लाल होने तक आप देख सकते हैं कि हमारा मसाला भी भूना चुका है तेल भी हमारा अलग ह होनी लगा है इसमें से तो फ्रेंट्स अब आगे का प्रोसेस करेंगे इसमें हम तो अब हम इसमें डाल देंगे 250 ml जितना नारियल का दूद्ध फ्रेंट्स नारियल का दूद्ध आप घर पर भी बना सकते हैं बहुत असानी से तो हम इसमें डाल देंगे 250 ml जितना नारियल का आप देख सकते हैं कि हमारा दूद में अब उबाल आ चुका है तो हम आपस में एक और फिर से मिक्स कर लेंगे इसे तो और हम दूद को भी अच्छे से पकने देंगे तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छा उबाला गया है अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें अब हम डाल देंगे एक कप जितना पानी फ्रेंड्स आप ग्रेवी जिस हिसाब से रखना चाहते हैं तो मैंने एक कप जितना पानी इसमें डाल दिया है तो अब हम इसमें हलका उबालाने पर हम इसमें मचली के सारे पीसे ट्रांस्पर कर देंगे आप देख सकते हैं हमारा ग्रेवी भी उबल रहा है हम इसे हलका हलका थुरा हिला लेंगे ज्यादा हिलाएंगे तो आपका मचली तुट सकता है आप देखल के हाथों से इसे हिला लें तो मैंने थुरा अच्छे से हिला लिया है अब हमारा मचली उबलने भी लगा है तो अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे लो लो फ्लेम पे हम इसे ढग करके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे फ्रेंड्स हमें लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए छोड़ देना है अब दस मिनट हो गया है लो फ्लेम पे मैंने डाला है आप देख सकते ग्रेवी हलका गारा सा हो गया है तो हम एक बार फिर से फिश को हिला लेंगे अब फ्रेंड्स अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और फिर से हम थोड़ा इसे हिला लेंगे ताकि ये ग्रेवी में मिक्स हो जाए गरम मसाला पाउडर और फिर से हम थोड़ा उबालानी देंगे इसमें तो अब हम इसमें डाल देंगे हडा धनिया कटा हुआ, चौप किया हुआ और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे फ्रेंट्स आज अपने हिसाब से अब कम जादा कर सकते हैं और ग्रेवी कितना गाढ़ा रखना है यह भी आप अपने से रिसाइट कर सकते हैं जितना गाढ़ा ग्रेवी चाहिए आप उतना गाढ़ा ग्रेवी रख सकते हैं तो friends हमारा fish curry अब तयार है तो आप थोड़ा एक दो मिनट और उबाल आने के बाद आप इसे बंद कर दे और इसे गर्म करम चावल के साथ सर्फ करें चावल रोटी जिसके साथ खाना चाहते हैं उसके साथ सर्फ करें अगर आप एक ही तरीकी की फिश्ट खाके बोड़ हो गया तो यह फिश्ट की जरूर ट्राइ करें तो उमीद करती हूं कि आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक करें हमारे च